नवस्कार जैसी क्रश्ण मिरा नाम है जोशी आशिश और आप देखना शुरू कर चुक है ज्योतिश की दुनिया का आपका अपना यूट्यूब चैनल धरुद्रा आस्ट्रोलोजी आजम बात करेंगे ग्रिह प्रवेश के सर्वोत्तम महुर्तों के बारे में नवंबर और दिसंबर के महिने में किस दिन में ग्रिह प्रवेश का सर्वोत्तम महुर्त आपके लिए बन रहा है क्योंकि यह वीडियो अन्य वीडियो से अलग होने वाला है हटके वीडियो होने व कि आपको किस दिन ग्रिह प्रवेश करना चाहिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं नवंबर और दिसंबर के महिने के सर्वोत्तम ग्रिह प्रवेश के मुहुर्तों के बारे में तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता दे कि इस वीडियो में हमने सभी राशी के हिसाब से बताया हैं कि किन राशी वालों को किस दिन प्रवेश करना चाहिए अगर आप अपने लिए मुहुर्त देखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिए अंदा तक आपको अच्छे से समझ आ जाएगा फिर भी आपकी अगर कोई भी प्रशन हो कोई भी समस्या हो अन्य कोई भी किसी भी प्रकार का मार्गदर्शन वास्तो संबंदित कुं में अंडरलाइन की होगी जिसमें अंडरलाइन की हुई आपको दिखे वह सर्वोत्तम महुरत है ग्रिह प्रवेश के वरिश चक्र की कुंब चक्र की कलश चक्र की शुद्धी के साथ जो महुरत होते है वह सर्वोत्तम कोटी के महुरत है और जिसमें अंडरलाइन नहीं की ह वह ग्रह प्रवेश के उत्तम महुर्त है तो आगे वीडियो को समझ में में आपको आसानी सरलता होगी नवंबर 2022 की बात करें तो 26 नवंबर 2022 शनिवार मार्गरशिर्श शुकलत रुतिया आति थी मूलनक्षत्र चंद्र राशी है धनू तो उसके हिसाब से कन्या मकर और व्र पंचमीति थी उत्तरा शाधानक्षत्र चंद्रमा मकर राशी में है तो उसके हिसाब से व्रिष्टिक मीन और करकर राशी के व्यक्तियों के लिए ग्रह प्रवेश का महुर्त नहीं है अब दिसंबर के महीने के महुर्तों की बात करें तो दिसंबर 2022 शुकरवार मार्गशिर्ष शुकल दशमीति थी उत्तरा भादरपदानक्षत्र मीन राशी में चंद्रमा है तो धनू मेश और सिवह राशी के जातकों के लिए महुर्त नहीं है आठ दिसंबर 2022 गुरुवार मार्गशिर्ष शुकल पूर्णी माति थी व्यक्तियों के लिए महुर्त नहीं है 9 दिसंबर 2022 शुकरवार पॉष कृष्ण प्रतिपदात थी मुर्गशिर्ष शुनक्षत्र मिथुन राशी में चंद्रमा है तो मीन करक और व्रिष्टिक राशी के व्यक्तियों के लिए महुर्त नहीं है 16 दिसंबर 2022 से लेकर 15 जनवरी 2023 तक धनार का है मतलब की खरमास लगता है तो खरमास में कभी भी ग्रिह प्रवेश इत्यादी कोई भी मंगल कारिय है शुभकारिय अच्छे कारिय नहीं किये जाता है तो 15 दिसंबर के बाद आपको कोई भी मुहुर्त देखने नहीं मिलेगा आशा करते हैं यह जानकारी नमंबर और दिसंबर की शास्त्री यह जो माहिती हमने आपको प्रदान करीवा आपको पसंद आई होगी अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ज्यादातर वह हमारी वीडियो देखते हैं परंतु चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो हमें भी बहुत खुशी होगी हमें भी मोटिवेशन मिलेगा ऐसी ही शास्त्रिया शास्त्रों के प्रमाणों के साथ वीडियो आपके लिए बनाते र हो जाएगा और आपके उपर उधारी चड़े ही ना आपको कभी करजा चड़े ही ना ऐसा उपाई देखना चाहते हैं तो इस वाले वीडियो के उपर प्लिक करें जल्द ही मिलते हैं ऐसी ही शास्त्रिया जानकारियों के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जैश्री कृष् वंदे मातरम